आज के वीडियो में हम लोग बनाएंगे और एक themecake और वो रसमलाई फ्लेवर का केक है। तो आप लोगों में से बहुत से लोगों का ये डाउट था कि मैं रसमलाई कितना यूज़ करती हूँ केक के फिलिंग में। अगर मेरा रसमलाई का रेसिपी नहीं देखा तो जाके वो देख लीजिए और जो प्रोपोर्शन वहाँ पे बताया गया है ना उसी हिसाब से आप बनाइए। ओके, मार्केट से अगर खरीद के लाती तो मैं आपको बता सकती थी कि आधा किलो यूज़ करना है, पाव किलो यूज़ करना है, दस रसमलाई यूज़ करना है या पाँच रसमलाई यूज़ करना है। आप ये रेसिपी यूज़ करके रसमलाई बनाइए, राइट। और थोड़ा ज़्यादा हो जाए तो घर में कंज्यूम कर लीजिए और केक बना के क्लाइंट को देने के बाद उनका फीडबैक जरूर से ले लीजिए। क्या होगा उससे आपको एक आइडिया आ जाएगा कि रसमलाई ज़्यादा हुआ या फिर कम हुआ, ठीक है। बहुत ज़्यादा अगर रसमलाई केक के अंदर जाएगा तो लगेगा आप रसमलाई खा रहे हो ना कि केक, एंड कम जाएगा तो फ्लेवर नहीं आएगा, ऑब्वियस सी बात है। ओके, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हाय गाइस, मैं हूं तृप्ति और आप देख रहे हो Trupti'sTastysweetzncakes। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो क्या करना है, एक लाइक देना है। लाइक से ना बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, वो पता चलता है कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा या नहीं लगा। ओके, एंड चैनल में पहली बार तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी जरूर प्रेस करिए। अगर बेल आइकन नहीं प्रेस करोगे तो जो रेसिपी मैं आगे शेयर करूंगी, वीडियो जो शेयर करूंगी, उसका नोटिफिकेशन आप लोगों के पास नहीं आएगा। और जो लोग पहले से ही मेरे साथ जुड़े हुए हैं उनको थैंक यू सो मच। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
केक बनेगा तो स्पॉन्ज चाहिए, तो एक स्पॉन्ज को मैंने यहाँ पर बेक करके रखा है और मैंने यूज़ किया है एट इंच केक पेन, क्योंकि आज बनेगा एक किलो का केक। तो ऊपर का जो पतला सा क्रस्ट रहता है ना उसको हटाने के बाद इसको थ्री लेयर्स में अभी डिवाइड करना है। और प्रीफरेबली ना स्पॉन्ज को कम से कम चार पाँच घंटा पहले से ही बेक करके रखो, जिससे क्रम्स ना कम निकलते हैं जब इसका स्लाइसिंग करते हो तो। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है इमरजेंसी में हम लोग जब स्पॉन्ज बनाते हैं ना उसको स्लाइस करते टाइम बहुत ज़्यादा क्रम्स निकलते हैं और जो लेयर है ना वो ब्रेक होने का भी चांस रहता है। ओके, तो कोशिश करो पाँच छः घंटा पहले बेक करके रखने के लिए। और टर्न टेबल के ऊपर एक टिश्यू पेपर को गीला करके रखने के बाद केक बोर्ड रखा, केक बोर्ड में थोड़ा सा क्रीम लगाया और देन स्पॉन्ज का एक लेयर प्लेस किया। रसमलाई फ्लेवर का केक है तो सोकिंग किससे करेंगे, जो रसमलाई का ग्रेवी होता है ना उसको थोड़ा सा डाइल्यूट करेंगे। डाइल्यूट करेंगे किससे, दूध से। पानी वगैरह मत यूज़ करना, नहीं तो केक में टेस्ट नहीं आएगा। और सोकिंग बहुत अच्छे से करो, नहीं तो केक में टेस्ट नहीं आएगा। ओके, और देन केक जो स्पॉन्ज के ऊपर एक लेयर, अ, स्प्रेड करेंगे नॉन डेयरी whipping cream का। और यहाँ पर मैंने यूज़ किया है पाइपिंग बैग का। ओके, पाइपिंग बैग क्यों यूज़ किया वो आगे मैं आपको दिखाऊंगी। तो एक बार उसको स्प्रेड करने के बाद अभी जैसे ना एक डैम जैसा मैं बना रही हूँ और देन उसके अंदर मैं रसमलाई जो ना उसको फील कर रही हूँ। इससे क्या होगा, रसमलाई का जो ग्रेवी समटाइम्स क्या होता है बाहर उज आउट हो जाता है, वो नहीं होगा, वो अंदर ही सिक्योर रहेगा। ओके, आप चाहो तो नॉर्मली भी कर सकते हो, ये तो एक मेथड है जो मैं आप लोगों के साथ अभी शेयर कर रही हूँ। और उसके ऊपर मैंने इसे थोड़ा सा स्प्रिंकल किया जो दूध मसाला आता है वो, ठीक है, ये रेडीमेड है, आप चाहो तो घर पे भी बना सकते हो। थोड़ा सा पिस्ता लीजिए, थोड़ा सा आमंड लीजिए, थोड़ा सा केसर ऐड करिए, इलायची ऐड करिए, उसको ग्राइंडिंग कर लीजिए, ठीक है। और देन सेकेंड लेयर प्लेस किया, जो गैप्स है उसको फिल किया और उसको भी अभी सोक करना है। ये जो केक अभी बन रहा है ना गाइस, बहुत टाइम मुझे लगा, क्यों लगा आगे मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। मुझे नहीं लग रहा था कि इतना टाइम जाएगा, बट काफ़ी टाइम गया और टाइम कंज्यूमिंग था। ओके, और बट देख लीजिए क्यों लगा। सेकेंड लेयर को भी सेम वे में करेंगे। होममेड रसमलाई है, आप चाहो तो खुद से बना के कर सकते हो, मार्केट से भी ला सकते हो। और फीलिंग मैंने शुरू में ही बता दिया है कितना आपको ऐड करना है। ओके, और अब थर्ड लेयर प्लेस करेंगे और उसको भी सेम वे में सोक करेंगे, क्रम कोटिंग करेंगे जैसे हमेशा करते हैं हर केक में। और अभी थोड़ा क्रीम के बारे में बात कर लेते हैं। तो आप लोगों में से बहुत से लोगों को क्रीम को लेके बहुत सारा डाउट है कि क्रीम आपका ना फटा-फटा हो जाता है, ड्राई हो जाता है। तो जब भी आप क्रीम व्हिप करो ना गाइस, उसको हमेशा क्लिंग रैप करके रखो जब तक आप यूज़ नहीं कर रहे हो। अगर व्हिप करने के बाद आप उसको ऐसे ही छोड़ दोगे तो एयर के कांटेक्ट में आके वो ड्राई हो जाएगा और आपका क्रीम ना फटा-फटा हो जाएगा। तो हमेशा व्हिप करने से पहले लिक्विड वाला क्रीम यूज़ करिए, बहुत वो आइस क्रिस्टल्स नहीं रहना चाहिए क्रीम में। ओके, बट चिल्ड होना चाहिए और व्हिप करने के बाद उसको कवर करके जरूर रखिए। क्रम कोटिंग के बाद अब बारी आता है फाइनल फ्रॉस्टिंग का। तो फाइनल फ्रॉस्टिंग के लिए मैंने यूज़ किया है यहाँ पर लाइट पिंक कलर का क्रीम। आप Non dairy whipping cream को व्हिप करने के बाद वाइट कलर का, उसमें थोड़ा सा रेड कलर ऐड कर लो, जेल कलर हो या फिर लिक्विड कलर हो, और उसके बाद ना ये कलर आपको मिल जाएगा। पहले डोलप अप क्रीम मैंने टॉप पे डाला केक के ऊपर, उसको स्मूथन किया और देन अभी साइड में जो एक्स्ट्रा क्रीम है उसको स्मूथन कर रही हूँ। ओके, बहुत ज़्यादा फिनिशिंग की ज़रूरत नहीं है गाइस, और बहुत ज़्यादा क्रीम की साइड में भी ज़रूरत नहीं है। क्यों, वो मैं आगे आपको दिखाऊंगी। और बहुत ही सुंदर दिखा था केक बनने के बाद, बट बहुत टाइम कंज्यूमिंग था, वो मैं आपको अभी बताती हूँ क्यों। अब ऐसा एक मार्क कर लेंगे और यहाँ पे ना प्लेट में मैंने थोड़ा सा डिफरेंट कलर का क्रीम बना के निकाल दिया है, जैसे पर्पल हुआ, पिंक हुआ और ग्रीन हुआ। जो डिजाइन मेरे साथ क्लाइंट ने शेयर किया था मैं उसी हिसाब से ये केक बना रही हूँ। तो आपको ना एक ऐसे पैलेट मिल जाएगा, ये पैलेट नई पेंटिंग बन रहा है, ये कैसे मैं बना रही हूँ मैं आगे आपको दिखाऊंगी। पहले थोड़ा सा बात कर लेते हैं कैसे करना है। तो डिजाइन के अकॉर्डिंग ऐसे ऑल्टरनेट था और मेरे पास ना ये जो नाइफ एक ही था, तो आप सोच सकते हो हर बार बनाने के बाद मुझे नाइफ को पोंछना पड़ रहा था और डिफरेंट कलर का क्रीम के साथ ये डिजाइन बनाना था। और ये इतना ही नहीं, पूरा केक कवर होना है, ओनली वो फ्रंट का जो थोड़ा सा पोर्शन छोड़ने के बाद। तो आप सोचो कितना टाइम। तो एक पॉइंट के बाद मुझे लगा बाप रे ये केक इतना टाइम जा रहा है, इससे अच्छा मैं दूसरा कुछ डिजाइन सिलेक्ट करती तो टाइम एटलीस्ट कम जाता।
तो ऊपर के पोर्शन में पूरा ये कवर करने के बाद अब बारी आता है साइड में, तो पूरा साइड को मुझे ऐसे ही कवर करना था। बट अभी एक बार क्लाइंट को हाँ बोला है तो करके देना पड़ेगा, चाहे कितना ही टाइम जाए। तो अभी आप देख लीजिए कैसे मैं कर रही हूँ। तो क्रीम को ना आपको पहले ही ऐसे स्पैचुला के हेल्प से थोड़ा सा स्मूथन करना होगा, ओके। और थोड़ा सा जैसे ड्राई नहीं होना चाहिए, अगर ड्राई दिख रहा है ना तो थोड़ा सा आप लिक्विड क्रीम इसमें ऐड कर लो। और होने के बाद यही जो पैलेट नाइफ आता है ना, उसमें धीरे से क्रीम को आपको लिफ्ट करना है ऐसे, ठीक है, दिख रहा है। और देन केक के साइड में आपको स्लाइड करना है स्लोली। तो आप सोचो कितना टाइम गया होगा, हर बार मुझे यही स्टेप रिपीट करना होता था, ओके। बट एनी हाउ मैंने कर दिया था, टाइम गया बट कर दिया था। ये होने के बाद केक को रखा फ्रिज में और बाकी का जो डिटेलिंग है वो करेंगे, जिसके लिए मुझे थोड़ा सा फॉन्डेंट चाहिए था ग्रीन कलर का और एक मोल्ड। अगर आपके पास मोल्ड या फिर ये कटर नहीं है ना तो फ्री हैंड भी कर सकते हो, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। सिंस मेरे पास टाइम बहुत कम था इसके लिए मैंने कटर यूज़ किया है। ये बन रहा है फिश का फिन, वैसे आज बन रहा है FISH THEME CAKE. मेरे जो क्लाइंट है ना वो अपनी वाइफ के लिए ये केक बनवा रहे थे, उनकी वाइफ को फिश बहुत पसंद है, इसके लिए फिश थीम का केक उनको चाहिए था और उनको जैसे चाहिए था मैंने वैसे ही बना के दिया था। उन्होंने डिजाइन जो है ना मेरे साथ शेयर किया हुआ था। तो ये करने के बाद ना सब में मैंने एक एक टूथपिक लगा दिया था इसको अटैच करने के लिए। वो पार्ट मिस हो गया है, वैसे बहुत बड़ी बात नहीं है, आप बस उसके अंदर जो फॉन्डेंट के अंदर टूथपिक इंसर्ट कर लो और इसको केक के अंदर अभी इंसर्ट करेंगे, ओके। और एक आंख बना के रख देंगे सेंटर में, सेंटर में नहीं साइड में। तो ब्लैक वाइट फॉन्डेंट यूज़ करके आप इसका आईज बना सकते हो। बस इसी तरह ये केक मेरा रेडी हो गया। क्लाइंट को बहुत अच्छा लगा था, फीडबैक उनका आया था। आप लोगों को कैसा लगा जरूर मेरे साथ शेयर करिए। और so till you meet next time, bye, take care, spread happiness around the world.